नमस्कार students, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Banks and Simple Interest का Practice Set 41। अब Practice Set 41 में भी सेम फॉर्मूला यूज होगा, I is equal to P into R into T upon 100। बस सिर्फ Interest नहीं पूछा होगा, इसके साथ कुछ और इंफॉर्मेशन भी पूछा होगा, ठीक है। सिर्फ फॉर्मूला को रीअरेंज करेंगे तो हम लोगों को आंसर मिल जाएगा। काफी सिंपल एक्सरसाइज है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन है, if the interest on 1700 rupees, 1700 rupees पे Interest लग रहा है, मतलब 1700 रुपीज आपका क्या हो गया, आपका हो गया principal. If the interest on 1700 rupees is 340 rupees, तो Interest आ गया रुपीज 340 फॉर 2 years, तो Time हो गया 2 years. The rate of interest must be, अभी आर पूछा है और चार ऑप्शंस दिए, ठीक है। वो चार ऑप्शंस में से आपको सिलेक्ट करना है कौन सा आंसर है। तो क्या यूज करेंगे, सबसे सिंपल फॉर्मूला, फॉर्मूला क्या है, हम लिखेंगे I is equal to P into R into T upon 100। P के जगह पे सब्स्टिट्यूट करो 1700, R हमको नहीं पता है, T हमको पता है 2 अपॉन 100। I का वैल्यू देखो क्या है, I का वैल्यू है 340, तो यहाँ पे लिख दूंगा 340। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, ये R को यहाँ पे अकेला कर देंगे। R को अकेला करने के लिए ये 1700 इंटू 2 इक्वल टू के इस तरफ जाएगा तो नीचे आ जाएगा, ये 100 जो नीचे है वो वहाँ ऊपर जाके 340 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, मैं बोल सकता हूँ 340 इंटू 100 अपॉन नीचे क्या आ जाएगा 1700 इंटू 2 इक्वल टू, यहाँ पे सिर्फ बचा r, therefore r is equal to, अब इसको सॉल्व करो, ये जीरो के साथ ये जीरो कट, ये जीरो के साथ ये जीरो कट, 17 वन ज़ा 17 टू ज़ा 34, 2 वन ज़ा 2 फाइव ज़ा 10, तो ऊपर बचा 2 इंटू फाइव, तो आर का वैल्यू क्या आ गया, 2 इंटू फाइव हो जाएगा 10, तो आंसर आ गया 10%। तो ये वाला हो गया आंसर और हम ऊपर लिख सकते हैं 10%। आया समझ में? चलो नेक्स्ट करते हैं। If the interest on 3000 rupees, interest on 3000 मतलब 3000 रुपीज आपका हो गया Principal, is 600 rupees, मतलब Interest हो गया rupees 600 at a certain rate for a certain number of years, मतलब आर और टी नहीं दिया, सर्टन Rate और सर्टन नंबर ऑफ years ऐसे लिखा हुआ है। What would the interest be on 1500 rupees under the same conditions? तो एक नया Interest पूछा है और सेम कंडीशन, सेम कंडीशन मतलब same rate of interest same time में कितना Interest आएगा इसके ऊपर, ठीक है। तो अगर मुझे 1500 रुपीस पे Interest फाइंड करना है तो मुझे आर और टी निकालना पड़ेगा, लेकिन आर और टी तो यहाँ पे नहीं दिया है। तो यहाँ पे मैं अज्यूम करता हूँ कि आर आर ही है एंड टी टी है। तो मुझे क्या पता है, मुझे पता है कि interest I is P into R into T upon हंड्रेड। तो आई के जगह पे क्या वैल्यू आ जाएगा, आई के जगह पे आएगा 600 इज इक्वल टू Principal के जगह पे आएगा 3000 इंटू आर इंटू टी ऐसे ही होगा और नीचे आ जाएगा 100। ठीक है, अब इसको सॉल्व करो। सॉल्व करने के लिए 100 वहां पे जाके ऊपर मल्टीप्लाई होगा और ये 3000 नीचे आ जाएगा। ठीक है, तो मुझे क्या मिलेगा, मुझे मिलेगा 600 मल्टीप्लाइड बाय 100 अपॉन 3000 और यहाँ पे बचेगा आर इंटू टी। अब इसको सॉल्व करो, जीरो के साथ जीरो कट, जीरो के साथ जीरो कट, जीरो के साथ ये वाला जीरो कट, थ्री वन ज़ा थ्री टू ज़ा, तो ऊपर बचा 20। तो मुझे आर इंटू टी का वैल्यू क्या आ गया, मुझे आर इंटू टी का वैल्यू आया 20। अब इसके बाद पूछा है what would the interest be on 1500 rupees under the same conditions. तो under the same conditions principal क्या है 1500 रुपीज, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ रुपीज 1500। सेम कंडीशंस मतलब ये जो आर एन टी था यहाँ पे भी सेम आर एन टी आएगा, तो मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे आर यहाँ पे टी। क्या पूछा है, what would the interest be, तो interest मुझे नहीं पता है, तो मैं लिख सकता हूं interest is equal to P into R into T upon 100। I का वैल्यू निकालना है, पी का वैल्यू क्या है, पी का वैल्यू देखो यहाँ पे 1500। अब ये वाला मत लेना, ये वाला अभी देखना ही नहीं है, अब ये नया वाला सम है, इसमें पी का वैल्यू है 1500, तो यहाँ पे लिख दिया 1500 इंटू, अब मुझे बताओ आर इंटू टी का वैल्यू क्या है, आर इंटू टी तो सेम है ना, अंडर द सेम कंडीशंस बोला है, तो आर इंटू टी का वैल्यू है 20, तो ये इक्वेशन को हम नंबर दे देते हैं 1, और ये जो आर इंटू टी है इसके जगह पे लिख देते हैं 20। ठीक है, ये 20 जो आया है ये आर इंटू टी के जगह पे आया है, कहाँ से आया है, ये हमने फ्रॉम इक्वेशन 1 लिया हुआ है। अब ये अपॉन, अपॉन तो वही आएगा 100। ठीक है, अब इसको सॉल्व करो, क्या आ जाएगा, ये जीरो के साथ ये जीरो कट, ये जीरो के साथ ये जीरो कट, 15 इंटू टू थर्टी, थर्टी और एक और जीरो आएगा तो आ जाएगा 300, मतलब interest मुझे आ गया 300 रुपीज। तो ऑप्शन चूज करो, ऊपर ऑप्शन था 300 का, हाँ ये रहा 300 का ऑप्शन। ठीक है, तो आंसर आ गया 300 रुपीज। आया समझ में? तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन से आर इंटू टी का वैल्यू हमने निकाला, फिर सेम कंडीशंस था इसलिए वही आर इंटू टी का वैल्यू यहां पे यूज किया और interest निकाला। आया समझ में? आप एक बार पूरा सोल्यूशन देख सकते हो, पॉज करके देख सकते हो कैसे किया है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
थर्ड क्वेश्चन करते हैं। Javed deposited 12,000 rupees at 9% per annum in a bank for some years. 12,000 rupees deposit किया, इसलिए Principal आ गया रुपीज 12,000। 9% पर एनम मतलब Rate हो गया 9% per annum for some years, अब मुझे years नहीं पता। And withdrew his interest every year, मतलब जो भी Interest उसको मिला वो हर साल Bank में से निकाल लेता था। ये 12,000 रुपए वैसे ही रहने दिए, जो एक्स्ट्रा पैसे Bank देता है Interest वो उसने हर साल विड्रॉ कर लिया। At the end of the period, वो पीरियड कितना है हमको नहीं पता, देखो फॉर सम years लिखा हुआ है ना, तो at the end of the period he had received all together 17,400 rupees. मतलब एक Time Period के बाद हो सकता है 5 साल, 10 साल, 15 साल, उसके बाद उसको टोटल 17,400 रुपीज मिले। मतलब ये 17,400 क्या हो गया, ये हो गया Amount, क्योंकि उसको Interest भी मिलेगा प्लस ये 12,000 रुपए भी उसको साथ में वापस मिलेंगे ना। तो मैं लिख सकता हूं amount A is equal to rupees 17,400। For how many years had he deposited his money, मतलब मुझे पूछा है Time, ठीक है, Interest मेरे पास नहीं है पर Time पूछा है। तो चलो शुरू करते हैं। अब मेरे पास ए Amount दिया हुआ है, मुझे Amount का फॉर्मूला पता है। Amount का फॉर्मूला क्या है, amount is equal to P plus I. तो मैं लिख सकता हूं पी प्लस आई है, Amount की जगह पे क्या लिख सकता हूं, Amount दिया है rupees 17,400 is equal to P कितना है, रुपीज 12,000 प्लस आई, तो आई का वैल्यू आ जाएगा रुपीज 17,400। ये 12,000 उस तरफ जाएगा तो माइनस हो जाएगा ना, यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे आ जाएगा minus rupees 12,000 is equal to I. Subtract करके आई का वैल्यू आएगा रुपीज 5,400। तो मुझे आई मिल गया, ठीक है। अब ये आई यूज करना है हमको, तो ये आई यहाँ पे हमारे पास वैल्यू आ गया है, ठीक है। For how many years had he deposited the money, अब मुझे पता है I is equal to P into R into T upon 100। Therefore I के जगह पे डालूंगा 5400, P के जगह पे 12,000, R के जगह पे 9, T मुझे नहीं पता, अपॉन 100। अब मुझे ये T का वैल्यू चाहिए तो मैं T को यहाँ पे अकेला रखूंगा, ये 12,000 इंटू 9 को इधर ले जाऊंगा तो नीचे आ जाएगा इक्वल टू के, ऊपर था ना, और ये 100 चला जाएगा ऊपर, तो आ जाएगा therefore 5400 into hundred, और नीचे क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा 12,000 इंटू नाइन, और यहाँ पे राइट साइड में बचा सिर्फ टी। अब इसको सॉल्व करो, ये ज़ीरो के साथ ये ज़ीरो कट, ये ज़ीरो के साथ ये ज़ीरो कट, ये ज़ीरो के साथ ये ज़ीरो कट, है ना। अब नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर। अब मैं ये भी कट कर सकता हूँ, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व। अब ये वाला जो टू है, ये टू ये टेन के साथ कट कर सकता हूँ, तो आ जाएगा टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, तो सिर्फ फाइव बचा। तो मुझे टी का वैल्यू क्या आ गया, मुझे टी का वैल्यू आ गया five years. Javed deposited his money for five years. आया समझ में? एक बार पूरा सोल्यूशन देख लो पॉज करके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Fourth question, Lataben borrowed some money. अभी कितना मनी वो नहीं बोला है, खाली सम मनी लिखा है, from a bank at a rate of 10% per annum. तो मैं Rate लिख सकता हूँ 10% पर एनम। ये सम मनी बोला है तो मुझे Principal नहीं पता। फॉर टू एंड हाफ years, तो मैं लिख सकता हूँ T equal to two and half years. उसको मैं लिख सकता हूँ टू टू ज़ा फोर प्लस वन, तो आ जाएगा फाइव अपॉन टू ईयर्स। याद है ना कैसे करते थे, ये दोनों को मल्टीप्लाई, टू टू ज़ा फोर प्लस वन, फाइव अपॉन टू। नेक्स्ट है to start a cottage industry. If she paid ten thousand two fifty rupees as total interest, मतलब उसने रुपीज टेन थाउजेंड टू फिफ्टी का Interest भरा, how much money had she borrowed, तो Principal पूछा है, ठीक है। तो अब खाली एक वैल्यू मिसिंग है Principal, मैं क्या लिख सकता हूं, मैं बोल सकता हूं I is equal to P into R into T upon hundred. तो I के जगह पे आ जाएगा टेन थाउजेंड टू फिफ्टी, P हमको नहीं पता, R हमको पता है टेन और T है फाइव अपॉन टू अपॉन क्या आ जाएगा हंड्रेड। अब ये इसमें नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे, इसमें लिखेंगे ten thousand two fifty is equal to P into ten into, अब ये जो फाइव अपॉन टू है इसका टू नीचे आ जाएगा तो ये हो जाएगा into five upon hundred into two. अब मुझे क्या चाहिए, मुझे ये P का वैल्यू चाहिए, राइट। तो मैं P को वहां पे अकेला कर दूंगा। कैसे अकेला करूंगा, मैं ये टेन थाउजेंड टू फिफ्टी के साथ ये नीचे का वैल्यू ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये टेन इंटू फाइव यहाँ पे नीचे आ जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा ten thousand two fifty into hundred into two, और न्यूमरेटर में आ गया हंड्रेड इंटू टू, डिनोमिनेटर में क्या आएगा टेन इंटू फाइव, राइट साइड में खाली पी बचेगा, राइट। तो ये जीरो के साथ ये जीरो कट, ये फाइव वन ज़ा फाइव टू ज़ा टेन, फाइव जीरो ज़ा जीरो, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। तो ये क्या आ जाएगा two zero five into two हो जाएगा फोर हंड्रेड एंड टेन, फिर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा रुपीज फोर्टी वन थाउजेंड। तो ये हो गया Principal. अब फाइनल आंसर क्या लिख सकते हैं? फाइनल आंसर लिख सकते हैं लता बेन बोरोड रुपीज फोर्टी वन थाउजेंड। ठीक है, एक बार पूरा सोल्यूशन देख लो पॉज करके, आया समझ में? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है fill in the blanks in the table. अब ये टेबल में आप देखेंगे तो आपको principal, rate of interest R, time, interest और Amount, ये सारी वैल्यूज में कोई कोई वैल्यू मिसिंग है। देखो यहाँ पे Interest और Amount मिसिंग है, सेकंड वाले में Amount और Principal मिसिंग है, तो हमको ये मिसिंग वैल्यूज भरनी है। चलो शुरू करते हैं। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन दिया है principal is four thousand two hundred, rate of interest R is seven percent, तो हम ये लिख लेते हैं नीचे principal is rupees four thousand two hundred, rate of interest is seven percent, time is three years. आपको पूछा है Interest एंड Amount, ठीक है, ये दोनों वैल्यूज मिसिंग है, तो मैं इसमें लिख सकता हूं interest I is P into R into T upon hundred, तो आ जाएगा पी के जगह पे फोर थाउजेंड टू हंड्रेड, आर के जगह पे सेवन, टी के जगह पे थ्री अपॉन हंड्रेड। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे? ये जीरो के साथ ये जीरो कट, ये जीरो के साथ ये जीरो कट, तो क्या बचा ऊपर? ऊपर बचा फोर्टी टू इंटू ट्वेंटी वन। ये मैंने ऊपर सॉल्व कर दिया है, फोर्टी टू इंटू ट्वेंटी वन आता है eight eighty two, therefore I is equal to rupees eight eighty two. तो यहाँ पे टेबल में आ गया रुपीज एट एटी टू। अब Amount पूछा है, मैं लिख सकता हूँ amount is equal to P plus I. Formula याद है ना, पी का वैल्यू है रुपीज फोर थाउजेंड टू हंड्रेड और आई का वैल्यू है रुपीज एट एटी टू, तो ये ऐड करके आएगा रुपीज फाइव जीरो एट टू। तो ऊपर मैं Amount के जगह पे लिख दूंगा रुपीज फाइव जीरो एट टू। ठीक है, ये हो गया फर्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ का। सेकंड क्वेश्चन में Principal नहीं दिया है और Amount नहीं दिया है, बाकी वैल्यूज दिए तो लिख लेते हैं। Rate of Interest है सिक्स परसेंट, Time है फोर इयर्स और Interest है 1200। ठीक है, P और Amount नहीं दिया, तो पहले P कैलकुलेट करते हैं। कैसे करेंगे, तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ I is equal to P into R into T upon 100। I का वैल्यू है 1200 इज इक्वल टू P नहीं पता, R is 6, T is 4 upon 100। अब मुझे वैल्यू निकालना है P का, तो P को यहाँ पे अकेला छोड़ दो, 100 को उस तरफ ऊपर लेके जाओ, 6 इंटू 4 को नीचे लेके जाओ, तो क्या आ जाएगा, तो मिलेगा हमको 1200 इंटू 100, नीचे आ जाएगा 6 इंटू 4, ऊपर क्या बचा सिर्फ P। ठीक है, अब कैलकुलेट करो, ये देखो ये 4 वन ज़ा और ये 4 थ्री ज़ा 12, 0 0, ठीक है, 6 वन ज़ा, 6 फाइव ज़ा 30, 6 जीरो ज़ा 0, फिफ्टी इंटू हंड्रेड आ जाएगा 5000 रुपीज़। ठीक है, तो मैं यहाँ पे Principal क्या लिख सकता हूँ, Principal लिख सकता हूँ रुपीज़ 5000। अब Amount पूछा है, Amount क्या होता है, P प्लस I, P के जगह पे डालो 5000 और Interest के जगह पे डालो 1200, दोनों को ऐड करके आएगा रुपीज़ 6200। तो मुझे Amount मिल गया रुपीज़ 6200। हो गया सेकंड क्वेश्चन। तो ये आ जाएगा रुपीज़ 8000, Rate आ जाएगा 5% और Interest दिया है 800। हमको टी निकालना है और ए निकालना है। कैसे निकालेंगे? I is equal to P into R into T upon 100। I के जगह पे क्या आ जाएगा 800 इज इक्वल टू P के जगह पे आएगा 8000 इंटू Rate है 5 इंटू T मुझे नहीं पता अपॉन 100। अब देखो मुझे ये T का वैल्यू निकालना है, तो मैं T को अकेला छोड़ दूंगा, T को अकेला छोड़ के ये 100 ऊपर जाके मल्टीप्लाई होगा, 8000 इंटू 5 नीचे आ जाएगा, तो क्या आ जाएगा 800 इंटू 100 अपॉन 8000 इंटू 5 और राइट साइड में बचा सिर्फ T। अब देखो ये जीरो के साथ ये जीरो कट, ये जीरो के साथ ये जीरो कट, ये जीरो के साथ ये जीरो कट, ये एट वन ज़ा, एट वन ज़ा, फाइव वन ज़ा, फाइव टू ज़ा, तो T का वैल्यू आ गया 2। Therefore T is equal to 2 years। तो ऊपर भी T के जगह पे लिख दो 2 years। अब क्या पूछा है, amount, amount is equal to P plus I, वो तो पहले से दिया हुआ है, P है रुपीज 8000 और Interest दिया हुआ है रुपीज 800, ऐड करके आएगा रुपीज 8800। हो गया, तो ऊपर Amount लिख दिया रुपीज 8800। आया समझ में? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। फोर्थ क्वेश्चन में Principal नहीं दिया है, Rate of Interest दिया है 5%, Time नहीं दिया है, Interest दिया है 6000 और Amount दिया है 18000। हमको Principal निकालना है और हमको Time निकालना है। ठीक है, तो सबसे पहले तो Principal निकालेंगे। Amount दिया हुआ है ना, तो मैं लिख सकता हूं amount is equal to P plus I, ये फॉर्मूला हमको पता है। Amount के जगह पे क्या लिखेंगे, Amount के जगह पे लिख देंगे 18,000 is equal to P plus I कितना है 6,000, ठीक है। ये 6,000 को लेफ्ट साइड लेके आओ, क्या हो जाएगा वो, वो हो जाएगा माइनस और राइट साइड में बचेगा P। अब 18,000 माइनस 6,000 क्या आ जाएगा, आ जाएगा रुपीज 12,000। तो P के जगह पे रुपीज 12,000 लिख दो। अब P मिल गया तो मैं लिख सकता हूँ I is equal to P into R into T upon hundred. तो I के जगह पे मैं डालूंगा 6,000, P के जगह पे आ जाएगा 12,000 इंटू R के जगह पे आएगा 5, T के जगह पे आएगा T, क्योंकि हमें T का वैल्यू नहीं पता है, अपॉन 100। अब मुझे सिर्फ ये T का वैल्यू चाहिए, क्या आ जाएगा 6000 इंटू हंड्रेड ऊपर आ जाएगा और राइट साइड में जो 12,000 इंटू फाइव न्यूमरेटर में है वो डिनोमिनेटर में आ जाएगा। तो T का वैल्यू क्या आता है कैलकुलेट करो। ये जीरो के साथ जीरो कट, जीरो के साथ जीरो कट, जीरो के साथ जीरो कट, सिक्स वन ज़ा सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, करेक्ट। ये फाइव वन ज़ा फाइव टू ज़ा टेन, फाइव जीरो ज़ा जीरो, टू वन ज़ा टू वन ज़ा टू, टू जीरो ज़ा जीरो। टी का वैल्यू आ गया टेन ईयर्स, तो ऊपर लिख दो टेन ईयर्स। फोर्थ हो गया, ठीक है। अब फिफ्थ क्वेश्चन में Principal नहीं दिया है, rate of interest two and half percent, तो टू एंड हाफ परसेंट लिखा आर, उसको बना दिया फाइव बाई टू परसेंट। ये देखो टू टू ज़ा फोर प्लस वन फाइव, तो फाइव बाई टू। Time दिया है फाइव ईयर्स और Interest दिया है टू थाउजेंड फोर हंड्रेड, Amount नहीं दिया है। तो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, Principal. कैसे आएगा, I is equal to P into R into T upon hundred. I के जगह पे आ जाएगा टू थाउजेंड फोर हंड्रेड, P हमको नहीं पता है, R है five by two into time है फाइव अपॉन हंड्रेड। इसको एक और स्टेप लिखो, P इंटू ये जो टू है ये टू नीचे जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ऊपर क्या बचेगा, ऊपर फाइव बचेगा और दूसरा वाला भी फाइव बचेगा, नीचे ये हंड्रेड और वो जो टू है ऊपर वो नीचे आ जाएगा, ठीक है। अब मुझे वैल्यू चाहिए सिर्फ P का, तो P को एक तरफ रखो, बाकी सब दूसरी तरफ फेंक दो। तो क्या आ जाएगा two thousand four hundred, hundred into two वहाँ पे डिनोमिनेटर में है, यहाँ पे न्यूमरेटर में आ जाएगा, अपॉन वहाँ पे फाइव इंटू फाइव न्यूमरेटर में है, यहाँ पे डिनोमिनेटर में आ जाएगा। इधर से P बचेगा। अब इसको कट करो, देखो फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव जीरो ज़ा जीरो, वापस फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी। इसको मल्टीप्लाई करके देखो कितना आएगा, ये आ जाएगा four into two eight, eight into twenty four आ जाएगा वन नाइन्टी टू, और ये दो ज़ीरो, तो वन नाइन्टी टू के बाद दो ज़ीरो मतलब रुपीज़ नाइनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड। ये किसका वैल्यू आ गया? Principal का। तो Principal की जगह पे रुपीज़ नाइनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड लिख दो। अब Amount निकालना है। Amount कैसे निकालते हैं? Amount के लिए लिखेंगे P प्लस आई, P के जगह पे आएगा रुपीज़ नाइनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड और आई कितना है टू थाउजेंड फोर हंड्रेड। ऐड करके देखो कितना आता है, रुपीज़ ट्वेंटी वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। तो Amount के जगह पे लिख दो रुपीज़ ट्वेंटी वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। हो गया खत्म। तो ये फिफ्थ क्वेश्चन के पांचों क्वेश्चंस हो गए। आया आपको समझ में? तो यहाँ पे हमारा Practice Set 41 खत्म होता है और ये Banks and Simple Interest का चैप्टर भी खत्म होता है। आई होप आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें, और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.